घर में हम कैसे साफ़ सुथरे तरीके से बहुत ही आसान से chuski बना सकते हैं, बहुत मज़ा आता है खाने में, उसका रेसिपी मैं शेयर की हूँ। Hello friends, welcome back to my kitchen. मैं नंदिनी, आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। तो चलिए आज हम बनाते हैं तरबूज का chuski, जो कि बर्फ़ आप बिल्कुल भी मिक्सी जार में डाल के पीसेंगे नहीं, या फिर कद्दूकस करेंगे नहीं, या फिर कोई कपड़े के अंदर बर्फ़ को डाल के उसको छोटे-छोटे टुकड़े में करना नहीं है, ग्लास में डाल के उसको टाइट करके उसमें कुछ भी करना नहीं पड़ेगा। एकदम आसान तरीके से तरबूज को साफ़ करके धो के उसका पल्प हम निकाल देंगे और इसका हम जूस बनाएंगे। अभी garmi me chuski खाने का मज़ा ही कुछ और है। बच्चे तो बच्चे, बड़े भी बहुत पसंद करते हैं chuski खाना। अगर कोई पार्टी में chuski वगैरह मिल जाता है तो वहीं पे भीड़ लगी रहती है, है ना। गर्मी तो बहुत ज़्यादा बढ़ रखी है और घर में हम chuski का मज़ा लेते हैं। बहुत ही आसान तरीके से, एकदम इजी रेसिपी है। हम सारे तरबूज के जूस को निकाल देंगे। मैं ये हाफ तरबूज ली हूँ, छोटा सा तरबूज में से वो भी मैं हाफ ली हूँ। और उसके ऊपर मैं ऐड करूँगी ये पुदीने का पत्ता, धो के साफ़ करके ली हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं लेंगे, एक मुट्ठी बराबर हाफ तरबूज के लिए मैं ली हूँ। और ये ब्लैक सॉल्ट हम डालेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से। तरबूज कितना मीठा है वो टेस्ट करके आप इसमें शुगर भी ऐड करिए। और इस सारे इंग्रेडिएंट्स को लेके हम मिक्सर वाले जार में डालेंगे और इसको पीस लेंगे। पहले तो हम बाहर इसको बहुत खाते थे, लेकिन अब थोड़ा सोचना पड़ता है साफ़ है कि नहीं। इसमें मैं ऐड करी हूँ एक हरी मिर्च, बहुत ज़्यादा तीखा वाला हम हरी मिर्च ऐड नहीं करेंगे, हल्का सा तीखा है इसमें कि, और इसका जो फ्लेवर आएगा हरी मिर्च का उसके लिए मैं इसमें डाली हूँ। आप चाहें तो डाल सकते हैं या फिर अवॉइड कर सकते हैं। तरबूज को मिक्सर जार में पीसने के बाद हम इसको एक छलनी में छान लेंगे। इसमें हम बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं की हूँ। इसको छलनी में छानने के बाद ही हम पानी इसमें ऐड करेंगे। तरबूज का मैं एक रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की थी, तरबूज का मोहितो और तरबूज का पंच। वो रेसिपी अगर आप नहीं देखे हैं तो एक बार देख लीजिए, मैं उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी। Aam panna का रेसिपी भी मैं शेयर की थी, बहुत ही अच्छा Aam panna बनेगा, आप देखिए रेसिपी और बनाइए। एक kulfi का रेसिपी मैं शेयर की थी, वो भी बहुत ही टेस्टी था kulfi, जो कि मैं मेलॉन से बनाई थी, यानी खरबूजे से बनाई थी। आज मैं शेयर कर रही हूँ तरबूज का chuski. इसमें मैं ऐड कर रही हूँ lemon juice, 2 teaspoon lemon juice add करेंगे। और आपको अगर ज़्यादा मीठा लग रहा है तो शुगर आप अपने हिसाब से ऐड करिए। लेमन जूस डालने से इसमें एक खट्टा मीठा और थोड़ा सा तीखा का स्मेल बहुत ही अच्छा लगेगा। और ये तैयार हो चुका है। इसको मिक्स करने के बाद हम किसी मोल्ड में इसको डालेंगे। आपके पास आइसक्रीम का मोल्ड है तो डालिए, नहीं तो कांच के ग्लास में डालिए या फिर स्टील के ग्लास में छोटे-छोटे उसमें डालिए या फिर पेपर कप में आप डालिए और उसको फ्रीजर में रखिए 6 से 7 घंटे तक।
मेरे पास ये वाला मोल्ड है, मैं इसमें डालूंगी। और ये खाली पानी रहेगा तो इसके अंदर आप जब स्टिक डालेंगे, अगर आप खाली मोल्ड है आपके पास तो वो निकल आएगा। उसके लिए आपको थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा, या फिर आप इसके ऊपर एक फॉयल डालिए और उसको होल करके फॉयल में उसके अंदर आप स्टिक को ऐड करिए। मेरे पास जो ये है उसके ऊपर कवर है, उसमें आराम से मेरा स्टिक रह जाता है। आइसक्रीम का स्टिक जो मैं डालूँगी मैं आपको दिखाती हूँ। इसके अंदर मोल्ड में हम भर लेंगे ये तरबूज का जूस को और इसका कवर बंद कर देंगे। मुझे इसके ऊपर कोई फॉयल लगाने का ज़रूरत नहीं होगा क्योंकि मेरा आइसक्रीम का स्टिक इसमें आराम से रह जाता है। आपके पास अगर ऐसा वाला नहीं है तो आप उसके ऊपर फॉयल लगाइए, जो कि मैं रेसिपी शेयर की हूँ कुल्फ़ी वाला, उसमें मैं दिखाई हूँ आपको फॉयल लगा के उसके ऊपर आप स्टिक कैसे आराम से लगा सकते हैं, तो उस हिसाब से आप लगा लीजिए। और ये हम फ्रीजर में रखेंगे रात भर के लिए। रखने के बाद उसको मैं निकाल के आपको दिखाती हूँ। बहुत ही बढ़िया हमारा chuski तैयार हुआ है, तरबूज का chuski.
टेस्ट करने के बाद ही मैं इसका रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ और टेस्ट बहुत ही बढ़िया आया है। आप भी घर में ऐसे chuski बनाएं और बच्चों को इसका मज़ा लेने दें।
आज का ये रेसिपी अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि chuski का maza वो भी घर में उठाएं। अगर आप पहली बार मेरे चैनल को विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं ऐसे यमी, हेल्दी और फटाफट बनने वाला रेसिपी शेयर करती हूँ। घर देखें, घर में बनाएं और सबको खिलाएं।